नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि डिफेंस सेक्टर के अंदर इंडिया ने आत्मनिर्भर होना शुरू कर दिया है और बहुत से फाइटर जेट इंडिया के अंदर ही बनाए जा रहे हैं, जिसमें सबसे बड़ा नाम आता है Tejas फाइटर जेट का। और अब एक प्राइवेट कंपनी VEM technologies ने इसकी सेंटर फ्यूसिलेज यानी कि बीच वाली बॉडी बना के डिलीवर कर दी है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं हैदराबाद की एरोस्पेस और डिफेंस कंपनी VEM technologies के बारे में, जिसने लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट Tejas की पहली सेंटर फ्यूसिलेज यानी कि सेंटर वाली बॉडी बना के हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को डिलीवर कर दी है। और इस कंपनी को HAL की LCA division ने सपोर्ट भी किया है और इसने लोकली ही सेंटर फ्यूसिलेज फैब्रिकेट की है। और इस सेंटर फ्यूसिलेज को पंद्रह पार्ट जो कि मैकेनिकल हैं, कॉम्पोसाइट स्ट्रक्चर हैं, इन्हें असेंबल करके बनाया गया है और इन सभी को एच एल क्यू सी और डी जी ए क्यू ए ने सर्टिफाई भी किया है। और दोस्तों, ये VEM technology की बड़ी सफलता है क्योंकि इसने न केवल एयर के लिए बल्कि लैंड और नेवल सिस्टम के लिए भी बहुत काम किया है। और इसकी अगर हम लैब की या इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पर हाई प्रिसीजन मशीनरी लगाई गई है। इसके अंदर बहुत सी मेटालर्जिकल प्रोसेसेस होती हैं, ट्रीटमेंट होता है, न्यूमो हाइड्रोलिक सिस्टम लगा है, fuel system, automated PCBA, composite, RF और एमडब्ल्यू इलेक्ट्रो ऑप्टिक्स और बहुत सी इंटीग्रेशन की फैसिलिटीज बनाई गई हैं। और दोस्तों, ये बड़ी सफलता इसलिए भी है क्योंकि कोई भी फाइटर जेट बनता है तो उसकी फ्यूसिलेज, स्पेशली उसकी सेंट्रल फ्यूसिलेज को बनाने का काम बड़ा होता है और ये अगर उसे अच्छे तरीके से निभाती है तो इससे Tejas फाइटर जेट के प्रोडक्शन पर भी फर्क पड़ेगा। क्योंकि हमारा लक्ष्य है एक साल के अंदर 16 फाइटर जेट बनाने का, तो इससे इस काम के अंदर तेजी आएगी। और HAL के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर आर माधवन ने भी VEM technology को कंग्रेचुलेट किया है और कहा है कि आपने बहुत ही डेडिकेशन से काम किया है और इसका सही से प्रदर्शन करके दिखाया है इसकी सेंट्रल फ्यूसिलेज को बना के। और VEM technology की इसी फैसिलिटी के अंदर न केवल इसकी मैन्युफैक्चरिंग हुई है बल्कि ये एक टेस्टिंग सेंटर भी है बहुत सी फ्यूसिलेज असेंबली के लिए। और साथ ही दोस्तों, तेलंगाना गवर्नमेंट के जयेश रंजन जो कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं इंडस्ट्री और कॉमर्स डिपार्टमेंट के लिए, उन्होंने भी VEM technology को इस अचीवमेंट के लिए बधाई दी है क्योंकि अब तेलंगाना एक हब बनता जा रहा है एयरक्राफ्ट सिस्टम और मिसाइल सिस्टम की मैन्युफैक्चरिंग के लिए। तो ऐसे में दोस्तों, ये हमारी एयरक्राफ्ट इंडस्ट्री के लिए, एविएशन सेक्टर के लिए बहुत ही बड़ी बात है। धन्यवाद, जय हिंद।